सकते हैं, या आप कोई रेगुलर डिग्री कर रहे हैं उसके साथ भी आप ओपन एंड Distance Learning के कोर्सेज कर सकते हैं और दोनों डिग्रियां आपकी मान्यता प्राप्त रहेंगी, हंड्रेड परसेंट वैलिड रहेंगी। अगर आप किसी Private University का चेक करते हैं और आपको किसी ने भी ऑफर की थी डिग्री, किसी सेंटर ने की थी, वैसे देखिए कोई भी सेंटर अलाउड नहीं है Private University का, आपको degree open and Distance Learning से करनी है तो Private University के कैंपस में जाके एडमिशन लेना चाहिए, किसी सेंटर के थ्रू नहीं लेना चाहिए। इन अट्ठारह यूजी डिग्री के अलावा यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली कोई और प्रोग्राम ऑफर नहीं कर सकती। अगर कोई भी आपको कहता है कि इनके अलावा कोई और programme university of Delhi offer कर रही है तो वो झूठ बोल रहा है या फिर वो फेक है। डियर लर्नर्स, जब आप कोई भी कोर्स या programme open and Distance Learning से करते हैं तो आपके मन में सबसे पहला सवाल आता है कि क्या ये यूनिवर्सिटी मान्यता प्राप्त है और क्या ये प्रोग्राम जो मैं कर रहा हूं ये मान्यता प्राप्त है या नहीं है। जैसा कि UGC का लेटेस्ट डिसीजन आया है कि आप एक रेगुलर डिग्री और एक ओपन या Distance Education डिग्री दोनों एक साथ कर सकते हैं, तो अब बहुत सारे students open and Distance Learning की डिग्रियां भी कर रहे हैं। तो आपको सबसे पहले मान्यता जो चेक करनी है वो करनी है UGC की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जिसका नाम है University Grant Commission Distance Education Bureau. DEB की वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट deb.ugc.ac.in। गूगल पे किसी भी प्राइवेट वेबसाइट पे जाके अगर आप चेक करते हैं तो वहां पर आपको इंफॉर्मेशन आधी अधूरी मिलेगी, क्योंकि वो जो होते हैं वो ब्लॉग्स होते हैं जो लिखे जाते हैं आधे अधूरे और उनमें लेटेस्ट अपडेट आपको नहीं मिलता है। तो आपको चेक करना है ऑफिशियल वेबसाइट पर ही। इस वेबसाइट को खोलने के बाद जब आप इसको स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहां पर मिलेगा, ये है हमारे पास स्टूडेंट कॉर्नर। इस स्टूडेंट कॉर्नर पर आपको दो मिलेंगे, open and Distance Learning and online learning. Corona के बाद ये Online Learning भी रिकग्नाइज किया गया है UGC द्वारा, डैब द्वारा, और बहुत सारे Universities Online Learning के भी कोर्सेज ऑफर कर रही है जो आप कर सकते हैं। ओपन एंड Distance Learning के कोर्सेज आप रेगुलर जॉब के साथ साथ भी कर सकते हैं। अगर आप कहीं पे भी जॉब कर रहे हैं तो उसके साथ आप ओपन एंड Distance Learning के कोर्सेज भी ज्वाइन कर सकते हैं, या आप कोई रेगुलर डिग्री कर रहे हैं उसके साथ भी आप ओपन एंड Distance Learning के कोर्सेज कर सकते हैं और दोनों डिग्रियां आपकी मान्यता प्राप्त रहेंगी, हंड्रेड परसेंट वैलिड रहेंगी। UGC का नोटिफिकेशन आ चुका है। हम क्लिक करते हैं know your university. Open and Distance Learning के अंदर आप अपनी यूनिवर्सिटी को पहचानें। यहां पर आपको एक्सेस करना है। देखिए जो वेबसाइट अब पेज खुलने जा रहा है उसके अंदर लेफ्ट साइड में आपके पास यहां पर दी गई है स्टेट्स। इन स्टेट्स की ये Universities हैं जो open and Distance Learning courses कराने के लिए मान्यता प्राप्त है, और कौन-कौन से कोर्सेज और किस-किस सेशन में। देखिए दिल्ली को क्लिक करते हैं हम। दिल्ली के अंदर यहां पर हमारे पास आ गए हैं Indian Institute of Foreign Trade Delhi, जिसकी वेबसाइट ये है। यहां पर हमारे पास एक दो तीन चीजें मिलेंगी आपको। यहां पर दिया हुआ है नेम जामिया हमदर्द दिल्ली, और उसके बाद है हमारे पास यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली दिल्ली, जिसके पास number of recognise UG programme in 2022-23 9 and PG programme जो कि डिस्टेंस लर्निंग से कराने के लिए मान्यता प्राप्त है। आप घर बैठे इनके ये प्रोग्राम अगर करते हैं तो 100% वैलिड है। अब हम करते हैं यहाँ पर देखिए मोर डिटेल्स और number of programme. Number of programs पे हमने क्लिक किया, यहाँ पर हमारे पास यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के कौन से प्रोग्राम्स हैं जो वैलिड हैं। देखिए bachelor of arts, bachelor of arts honours English, ये है हमारा, कब तक वैलिड है देखिए। एकेडमिक सेशन, इनके दो एकेडमिक सेशंस हैं, जुलाई और नीचे आप देखेंगे दूसरा एकेडमिक सेशन। रिकग्निशन पीरियड, यहाँ ध्यान दीजिएगा, जुलाई 2021 से जनवरी 2026 तक वैलिड है। अगर आप इस दौरान bachelor of arts honours English में एडमिशन लेते हैं, आपकी डिग्री चाहे आपकी 27, 28, 29 में कंप्लीट हो, मगर आपने इस रिकग्निशन पीरियड में एडमिशन ले लिया तो आपकी डिग्री 100% वैलिड रहेगी। अब आता है bachelor of art honours political science, bachelor of arts combination of three subject general, तीन सब्जेक्ट के कॉम्बिनेशन वाला bachelor of, bachelor of commerce commerce, bachelor of commerce honours commerce. इसी तरह से और जो प्रोग्राम है वो नीचे दिए गए हैं। अब यही सारे प्रोग्राम्स, 9 प्रोग्राम्स जो यहाँ पर है, इनके दो टर्म हैं, एकेडमिक सेशन है, एक जुलाई और दूसरा एकेडमिक सेशन है जनवरी। इन दोनों एकेडमिक सेशंस में आप एडमिशंस लेते हैं इनके, तो ये वैलिड है 100% और ये सिर्फ इन प्रोग्राम्स को कराने के लिए मान्यता प्राप्त है। इन 18 यूजी डिग्री के अलावा यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली कोई और प्रोग्राम ऑफर नहीं कर सकती। अगर कोई भी आपको कहता है कि इनके अलावा कोई और programme university of Delhi offer कर रही है तो वो झूठ बोल रहा है या फिर वो फेक है। और ये 18 प्रोग्राम कराने के लिए university of Delhi open open and distance learning से 100% वैलिड है। इसी तरह से अगर आप कहीं से भी किसी भी यूनिवर्सिटी का चेक करना चाहते हैं तो आपको आप यही प्रोसीजर अपनाना है कि आपको, अच्छा दूसरा ये है सेशन दो, आपने अगर डिग्री की 18-19 में आपके पास डिग्री है, ये देखिए ये तो है यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली। अगर आप किसी Private University का चेक करते हैं और आपको किसी ने भी ऑफर की थी डिग्री, किसी सेंटर ने की थी, वैसे देखिए कोई भी सेंटर अलाउड नहीं है Private University का, आपको degree open and distance learning से करनी है तो Private University के कैंपस में जाके एडमिशन लेना चाहिए, किसी सेंटर के थ्रू नहीं लेना चाहिए। देखिए अब आप 18-19 पे क्लिक करते हैं तो ये भी आ जाएगा कि 18-19 में कौन से प्रोग्राम ऑफर करने के लिए यूजी प्रोग्राम इनके पास 5 थे जो ये ऑफर कर सकते थे और पीजी प्रोग्राम 5 थे, अब इनके पास 9 और 7 हो गए हैं। इसी तरह से आप देखिए, आप जिस भी यूनिवर्सिटी का कहीं का भी चेक करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। आपके पास यहाँ पर स्टेट आ जाएंगे, जो स्टेट्स आप खुलते हैं यहाँ पर उन्हीं स्टेट्स का आप चेक करें। यहाँ पर देखिए ये आगे हमारे पास आंध्र प्रदेश, गुजरात, हरियाणा, कर्नाटका, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, ये सारे स्टेट्स का आ गया। राजस्थान में सिर्फ तीन Universities हैं। ये आगे हमारे पास देखिए, जैन विश्व भारती इंस्टीट्यूट राजस्थान, सुरेश ज्ञान विहार यूनिवर्सिटी राजस्थान, वर्धमान महावीर ओपन यूनिवर्सिटी राजस्थान, जिसके UGC प्रोग्राम 9 और पीजी प्रोग्राम 28 वैलिड हैं। ये हमारे पास नंबर ऑफ प्रोग्राम्स आ गए हैं इस यूनिवर्सिटी के, और यहाँ पर यूनिवर्सिटी ने आपके लिए और यूनिवर्सिटी दोनों के लिए दिया है एकेडमिक ईयर प्लानर कि कब एडमिशंस होंगे, कब एग्जामिनेशंस होंगे, कब कॉन्टैक्ट प्रोग्राम होगा, कब असाइनमेंट सबमिट होगी, इवैल्यूएशन असाइनमेंट का कब होगा। ये आप एनए लिखा हुआ है, नॉट एप्लीकेबल, क्योंकि जो कोर्सेज हैं वो असाइनमेंट के लिए नहीं होंगे, इसलिए एनए लिख दिया। रिजल्ट कब डिक्लेयर होगा एंड री रजिस्ट्रेशन कब होगा, ये सारी चीजें एकेडमिक प्लानर पहले से ही बनाकर दे दिया गया है, जिसको यूनिवर्सिटी को फॉलो करना है, तभी यूनिवर्सिटी ठीक तरीके से अपने प्रोग्राम चला पाएगी। तो ये है यूनिवर्सिटी का DEB, distance education bureau, जिसमें आपको चेक करनी है अपने किसी भी ओपन Distance Learning या फिर Online Learning प्रोग्राम की मान्यता। इसी के साथ अगर आपका किसी भी तरह का कोई क्वेश्चन है इस टॉपिक से रिलेटेड तो कमेंट बॉक्स में पूछिए, आपको जवाब मिलेगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए जो students open and distance learning से कोई भी कोर्स कर रहे हैं या कर चुके हैं और मान्यता चेक करना चाह रहे हैं। धन्यवाद।